chalchitra abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
किसान सबसे बड़ा मुद्दा देश का, बेरोजगार सबसे बड़ा मुद्दा देश का। 7.5 साल दिल्ली में राज कर रहे हो, आओ ना विकास पे, विकास किया है तो आओ। और ये हमारे सिर पे चढ़ गए, तो अब इनका खदेड़ा इस जनता को करना है।
muzaffarnagar जिले में बुढ़ाना में अखिलेश जी की रैली है, आप किस तरह से देख रहे हैं, किस तरह की राजनीति बनने वाली है uttar pradesh?
देखिए, राजनीति uttar pradesh की बनेगी 1 to 1। जिस तरह आपने बंगाल में चुनाव देखा होगा, वो चुनाव uttar pradesh के अंदर होगा, बीजेपी वर्सेज 1। अब 1 में कौन आएगा ये जनता को तय करना, क्योंकि वोट इस बार अगर बटा तो प्रदेश देश गुलाम की हो जाएगा और जो थोड़ा बहुत बच रहा है वो बिक जाएगा। तो देश बचाना है तो सबको एक साथ आना है और एक साथ आकर के बीजेपी को हराना है।
अभी अखिलेश जी की आज रैली है, किस तरह का समर्थन मिल रहा है, आप कैसे देख रहे हैं, आज कहाँ कहाँ से समर्थन आ रहा है, किसी तरह लोग जुड़ रहे हैं?
देखिए, समर्थन तो आप जैसे पत्रकार ज़्यादा रखते हैं, जनता का कितना समर्थन है ये जिस दिन वोटिंग होगा उस दिन पता चलेगा। जो 100 रुपये लीटर डीजल मैं खरीद रहा हूँ, वही 100 रुपये डीजल वो अंधभक्त खरीद रहे हैं। वो जो 120 रुपये लीटर पेट्रोल मैं खरीद रहा हूँ, वही 120 रुपये लीटर पेट्रोल वो अंधभक्त खरीद रहे हैं। वही 900 हजार का सिलेंडर मैं खरीद रहा हूँ तो वो भी खरीद रहा है। तो फिर समर्थन क्यों? लेकिन जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं और आरएसएस के हैं, उनको बवासीर की बीमारी है, दर्द तो होता है पर बता नहीं रहे हैं। देखिए, महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा देश का, किसान सबसे बड़ा मुद्दा देश का, बेरोजगार सबसे बड़ा मुद्दा देश का, महिलाओं का अत्याचार सबसे बड़ा मुद्दा देश का, ये है ना, इसे कैसे भूल जाओगे?
समर्थक है।
लेकिन बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं। पोस्टर लगाना, होर्डिंग लगाना और आना काहे पे आएंगे? उनके पास 5 शब्द थे आज तक, एक छठा शब्द और मिला है। और देख लेना, कोई बीजेपी आरएसएस का कोई भी नेता है, देश के प्रधानमंत्री से लेकर चपरासी तक, अगर 5 मिनट बिना 6 शब्दों में से कोई सा बोल जाए तो नाम बदल देना मेरा भी। हिंदू, मुस्लिम, कब्रिस्तान, शमशान, पाकिस्तान और छठा शब्द मिला उन्हें तालिबान। अगर इनके अलावा कोई शब्द बोल जा तो नाम बदलना ना।
अरे बहुत 5 साल राज कर लिया, 7.5 साल दिल्ली में राज कर रहे हो, आओ ना विकास पे। विकास किया है तो आओ, जनता में काम किया है तो आओ।
देश में लंबे समय से किसान आंदोलन भी चल रहा है और यूपी से एक बड़ा समर्थन मिला है किसान आंदोलन को। आप कैसे देखते हैं कि किसान आंदोलन का यूपी की विधानसभा चुनाव पे असर रहेगा या नहीं?
देखिए जो, अरे क्यों नहीं रहेगा भाई, वो किसान वोटर है और वोटर वोट देगा। 12 महीने से रोड पे पड़े हम लोग, सड़कों पे हैं, सर्दी गई, गर्मी गई, बरसात गई, फिर सर्दी आ गई। 750 से ज्यादा किसान शहादत दे चुका है और देश का प्रधानमंत्री चुप है, मुख्यमंत्री चुप है। बोला एक शब्द नहीं बोला ना। एक क्रिकेटर की उंगली टूट गई थी, जरा सी फ्रैक्चर आ गया था, देश का प्रधानमंत्री भी बिलबिला गया था, है? एक का छज्जा टूटा था, Y+ की श्रेणी की सुरक्षा दे दी थी, है? आज उसे पद्मश्री दे दिया और पद्मश्री देते के साथ क्या बोली, मुस्लिम जिहादी है और किसान खालिस्तानी है। तो ऐसो लोगों को अगर तुम सम्मानित करोगे तो पूछो मोदी जी से कि मोदी जी कंगना के साथ तुम्हारा रिश्ता क्या कहलाता है? है जवाब, दो जवाब जनता को, सब पूछेगी जनता।
देश को चलाने वाला एक किसान भी है, उसकी बात नहीं हो रही है।
क्यों नहीं हो रही? क्योंकि हम लोग अंधभक्त हो गए थे, उसकी बातों में बह गए थे। एक ड्रामेबाज देश के अंदर आया था, डुगडुगी बजाई थी और हम उसमें चले गए थे। मदारी क्या होता है? मदारी एक पिटारा बिछाता है और सामने वाला जो मांगता है पिटारे से निकाल के देता रहता है। और मदारी की डुगडुगी बंद तो पिटारे का सामान खत्म। वो ये है।
अभी
आज तुम देखते हो प्रधानमंत्री आज क्यों नहीं बोलता? आज बोलता है 15 करोड़ 15 लाख पे, आज बोलता है 2 करोड़ बच्चों की नौकरी पे, आज बोलता है महंगाई पे, आज बोलता है शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, रोजगार पे, किसी शब्द पे बोलता है? नहीं बोल सकता।
अभी uttar pradesh में 2022 में विधानसभा चुनाव है, आप किस तरह से देख रहे हैं uttar pradesh के चुनाव को, किस तरह से गठजोड़ बनने वाला है, उसके बारे में थोड़ा।
देखिए गठजोड़ क्या बनेगा ये राजनेताओं का काम है, वो राजनेता जाने, हम लोग तो वोटर हैं, इनको कोई मतलब नहीं है किसका किससे गठजोड़ होता है। किसे मतलब है कि मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, रोजगार नहीं मिलेगा तो क्या करेगा? इसकी शादी तक नहीं होगी, और जब शादी नहीं होगी तो ये क्या करेगा?
रोजगार के बड़े बड़े वादे किए गए।
ये गलत काम करेगा। तो इसे गलत काम से रोकने के लिए इसे रोजगार चाहिए, इसे शिक्षा चाहिए, इसके बच्चे बीमार होंगे स्वास्थ्य चाहिए। तो गठबंधन नेताओं को करना है, इनको वोट देना है। और इनसे सबसे एक ही मेरा वादा है कि देख लेना, ना हिंदू खतरे में है, ना मुसलमान खतरे में है, ना सिख खतरे में है, ना ईसाई खतरे में है। अरे यारो, ये धर्म का चश्मा उतार के देखो, ये तो बीजेपी खतरे में है।
तो इस बार जवाब मिलेगा बीजेपी को विधानसभा के चुनाव में?
देखिए आप, मैं बंगाल से शुरू किया था। बंगाल में एक शब्द चला था चुनाव से पहले, खेला होबे, वो बंगाली शब्द था। अब हम कहाँ खड़े हैं?
uttar pradesh.
बिल्कुल uttar pradesh, ठेठ हिंदी। तो भाई यहाँ तो खदेड़ा होवे, धकेला होवे। क्यों कि जब हम कुत्ते के एक टुकड़ा घेर देते हैं और वो नहीं जाता तो हमारे बड़े बुजुर्ग क्या हो रहे, अरे खदेड़ दे इसे। तो इन कुत्तों के हमने टुकड़ा घेरा था, गद्दी दी थी और ये हमारे सिर पे चढ़ गए। तो अब इनका खदेड़ा इस जनता को करना है।